नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यह हमारा amd का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि एडवर्टाइजमेंट के समय आया हुआ था। तो यहाँ पर हम लोग टेक्नीशियन बी के एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानेंगे। तो देखिए, टेक्नीशियन बी के अंतर्गत जितने भी पोस्ट हैं, जैसे कि आपका टेक्नीशियन बी फिजिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स या इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, या फिर टेक्नीशियन बी लेबोरेटरी हो गया, इसके बाद आपका है टेक्नीशियन बी प्लम्बर, या फिर हो गया टेक्नीशियन बी बाइंडिंग, या फिर हो गया आपका टेक्नीशियन बी प्रिंटिंग, या फिर हो गया आपका टेक्नीशियन बी ड्रिलिंग। तो इन सभी का जो एग्जाम पैटर्न होगा और सिलेक्शन प्रोसेस होगा सभी का सेम होगा। तो इन्हीं के बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा ओपन हो गया है टेक्नीशियन बी ऑल डिसिप्लिन। तो जितने भी डिसिप्लिन यानी कि जितने भी ट्रेड का नाम हमने लिया है उन सभी के लिए ये सेम होगा। यहाँ पर देखिए कह रहा है the selection process consist of the following. जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा यह आपका निम्नलिखित प्रोसेस में होगा, जिसमें से आपका पहला होगा स्टेज फर्स्ट। जो आपका स्टेज फर्स्ट होगा ये आपका प्री टेस्ट होगा, यानी कि प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा। इसमें कहा गया है कि examination will consist of 50 multiple choice question, choice of 4 answer of 1 hour duration in the following proportion. यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो आपका पेपर होगा उसमें 50 क्वेश्चन रहेंगे और प्रत्येक बहुविकल्पी टाइप के प्रश्न रहेंगे, जिसमें कि आपके 4 ऑप्शनल रहेंगे। जो आपको समय दिया जाएगा वह 1 घंटे का समय दिया जाएगा, यानी कि 1 घंटे में आपको 50 क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने रहेंगे। और जो आपके क्वेश्चन रहेंगे किस तरह के रहेंगे, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन टाइप यहाँ पर दिया गया है, जो आपका written of examination pre test का है, कह रहा है objective type of multiple choice question in the following proportion. तो जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें आपके 50 क्वेश्चन में 20 क्वेश्चन जो रहेंगे वह मैथमेटिक्स के रहेंगे, 20 क्वेश्चन आपके साइंस के रहेंगे और 10 क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस के रहेंगे। तो ये आपके हो जाएंगे टोटल 50 क्वेश्चन जो कि स्टेज फर्स्ट में पूछा जाएगा, 1 घंटे के अंदर आपको करना रहेगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर 50 आपको पता ही चल गया है। कह रहे हैं मार्क, तो देखिए यहाँ पर कह रहे हैं जो आपका मार्क होगा वह आपका मैक्सिमम मार्क 150 का होगा, यानी कि आपका 50 क्वेश्चन रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन 3-3 नंबर के रहेंगे। तो एक क्वेश्चन अगर आपका सही होगा तो आपको 3 नंबर दिया जाएगा और यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी होगी। तो कह रहा है एक क्वेश्चन अगर आपका गलत होता है तो आपका 1 नंबर काट लिया जाएगा। ठीक, इसके बाद यहाँ पर कह रहे हैं एग्जामिनेशन ड्यूरेशन क्या होगा, तो यहाँ पर 1 घंटे का आपको समय दिया जाएगा। तो ये हो गया आपका पूरा स्टेज फर्स्ट के बारे में। तो ये स्टेज फर्स्ट है यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया। इसके बाद जो है आपका स्टेज 2 जो कि आपका एडवांस टेस्ट है। तो एडवांस टेस्ट में क्या होने वाला है, तो यहाँ पर देखिए कहा गया है कि all candidate screened in stage first will be allowed to undertake a advance test for the said post. कह रहा है कि जो भी स्टूडेंट स्टेज फर्स्ट क्वालिफाई कर लेंगे उनको एडवांस टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ठीक, अब देखिए उसका वहाँ पर क्या होगा कि मेरिट बनेगा स्टेज फर्स्ट का, जो उसमें कैंडिडेट पास होंगे उनको एडवांस टेस्ट यानी कि सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पर देखिए कह रहा है कि pattern of written examination advance test, कह रहा है क्वेश्चन टाइप क्या रहेंगे, कह रहा है कि objective type of multiple choice question relating to primary qualification of the post prescribed, यानी कि जो आपके इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे यह आपने जो ट्रेड भरा है उसी ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किसी अदर से नहीं पूछे जाएंगे। ठीक, तो जिस ट्रेड से आपने फॉर्म में भरा है, अप्लाई किया है, उसी ट्रेड से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ये जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे पेपर में उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 रहने वाले हैं और इसमें भी जो मार्क रहेगा वह मैक्सिमम मार्क आपका 150 का रहेगा। कह रहा है कि 3 mark for each correct answer, यानी कि अगर ये आपका एक क्वेश्चन सही होता है तो आपको 3 नंबर दिया जाएगा। और निगेटिव मार्किंग के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है, कह रहा है कि minus one mark for each wrong answer, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आपका गलत होता है तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा। कह रहा है ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, जो आपका एग्जाम होगा वह आपका 2 घंटे का समय होगा। ठीक, तो स्टेज फर्स्ट जो होगा वह आपका 1 घंटे का रहेगा, उसमें 50 क्वेश्चन करने रहेंगे। ठीक, जो कि आपका नॉन टेक पोर्शन रहेगा। और जो आपका एडवांस टेस्ट है स्टेज 2, यह आपका ट्रेड से रिलेटेड है, इसमें आपको 2 घंटे का समय मिलेगा और 50 क्वेश्चन करने रहेंगे। और दोनों के दोनों पेपर आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ नंबर के रहेंगे, 50 क्वेश्चन दोनों में रहेंगे, माइनस मार्किंग सब में है, दोनों में एक एक नंबर का माइनस मार्किंग है। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है साफ साफ, कह रहा है कि merit list of candidate will be prepared after stage 2 based upon the score obtained in stage 2 only. कह रहा है जो आपका मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी यह आपका स्टेज 2 के ऊपर निर्भर करेगा। ठीक, प्रिपेयर आफ्टर स्टेज 2, तो स्टेज 2 के बाद मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और कह रहा है कि based upon on the score obtained in stage 2 only, तो यानी कि जो आपका स्टेज फर्स्ट रहेगा वह आपका सिर्फ और सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट रहेगा, सिर्फ आपको उसको क्वालिफाई करना रहेगा। और जो यहाँ पर एडवांस टेस्ट है यानी कि जो स्टेज 2 रहेगा उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर देखिए कहा गया है कि based upon the score obtained in stage 2 only, यानी कि स्टेज 2 में जो आप नंबर पाएंगे उसी के आधार पर यहाँ पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और यहाँ पर उस मेरिट लिस्ट के अनुसार यहाँ पर बुलाया जाएगा स्टूडेंट को इंटरव्यू के लिए। ठीक, तो जो स्टूडेंट स्टेज 2 में अच्छा परफॉर्म करेंगे उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा स्टेज 3 के लिए। तो यहाँ पर देखिए स्टेज 3 जो होगा यहाँ पर बताया जा रहा है। अब यहाँ पर बताया गया है स्टेज 3 ट्रेड या स्किल टेस्ट के बारे में। ठीक, तो कह रहा है based upon the merit list prepared after stage 2 candidate will be short listed for skill test. कह रहा है कि जो भी स्टूडेंट रहेंगे स्टेज 2 में उनका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा और उन्हीं को स्किल टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, जो स्टूडेंट स्टेज टू क्वालिफाई करेंगे। इसके बाद अगला कह रहा है कि the number of candidate short listed for skill test would depend upon the number of candidate qualifying for stage two. कह रहा है कि स्किल टेस्ट के लिए कितने स्टूडेंट शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे यह डिपेंड करता है कि स्टेज टू में कितने स्टूडेंट क्वालिफाई होते हैं। लेकिन कह रहा है but will not exceed four to five times of number of vacancy for the said post. कह रहा है स्टेज टू में टू के क्वालिफाई जो भी स्टूडेंट कर लेंगे, स्किल टेस्ट के लिए जो भी स्टूडेंट बुलाए जाएंगे वह स्टेज टू पर निर्भर करता है कि, कि मेरिट लिस्ट पर कितने स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई कर रहे हैं, लेकिन चार से पाँच गुना से ज़्यादा स्टूडेंट ये लोग नहीं लेंगे। तो स्किल टेस्ट के लिए जो स्टूडेंट बुलाए जाएंगे वह चार से पाँच गुना स्टूडेंट लिए जाएंगे एडवांस टेस्ट से नंबर ऑफ वैकेंसी का। तो नंबर ऑफ वैकेंसी जितना रहेगा उससे उससे चार से पाँच गुना स्टूडेंट बुलाए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। ठीक, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। कह रहे the skill test will be conducted on a go या no go basis for qualifying the candidates. ये हो गया। इसके बाद अगला कह रहा है कि कैंडिडेट क्लियरिंग द ट्रेड या skill test will be shortlisted and empanelled in order of merit based on mark secured in stage two. तो जो अब आपका ट्रेड या स्किल टेस्ट होगा, इसके बाद जो भी स्टूडेंट शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे, फिर कह रहा है कि जो आपका फाइनल होगा वह सिक्योर्ड होगा इन स्टेज टू, यानी कि स्टेज टू में जो भी स्टूडेंट ज़्यादा नंबर पाए रहेंगे उन्हीं का मेरिट लिस्ट में ज़्यादा वरीयता दिया जाएगा। ठीक, तो स्टेज टू के आधार पर ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। बाकी यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई है यहाँ पर। In the event of a type following criteria will be adopted in sequence of descending position in merit list. जो आपका मेरिट लिस्ट रहेगा उसमें किस तरह से डिसेंडिंग ऑर्डर में पोजीशन रखा जाएगा उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। कह रहे candidate with longer negative mark in stage two will be placed higher on the merit list. कह रहे कि जो भी स्टूडेंट ऐसे रहेंगे जो कि स्टेज टू में कम से कम निगेटिव मार्क किए रहेंगे उनको मेरिट लिस्ट में वरीयता ज़्यादा दी जाएगी, यानी कि उनको ऊपर रखा जाएगा वरीयता क्रम में। दूसरा कह रहा है कि candidate with higher mark in stage first to be placed higher on the merit list. कह रहे जो भी स्टूडेंट ऐसे रहेंगे जो कि स्टेज फर्स्ट में ज़्यादा नंबर पर रहेंगे उनको वरीयता पहले दी जाएगी। इसके बाद तीसरे यहाँ पर कह रहा है कि candidate will with lower negative marking stage first to be placed on the merit list. कह रहे जो भी स्टूडेंट ऐसे रहेंगे जिनका कि स्टेज फर्स्ट में निगेटिव मार्किंग कम रहेगा उनको भी मेरिट लिस्ट में ऊपर रखा जाएगा। अगला कह रहा है candidate with higher positive marking mathematics in stage first will be placed in higher. कह रहा है कि जो आपका स्टेज फर्स्ट होगा जिसमें कि आपका मैथमेटिक्स रहेगा, जनरल साइंस रहेगा और जनरल अवेयरनेस रहेगा, उसमें जो स्टेज फर्स्ट में मैथमेटिक्स रहेगा उसमें अगर कोई स्टूडेंट ज़्यादा नंबर पर है तो उसको वरीयता ज़्यादा दी जाएगी। इसके बाद अगला करें candidate with higher positive mark in science in stage first will be placed higher.
कह रहे हैं इसके बाद कि जो भी स्टूडेंट रहेंगे स्टेज फर्स्ट में जिनका कि साइंस में नंबर ज़्यादा है उनको भी वरीयता में ऊपर रखा जाएगा मेरिट लिस्ट में। तो यही आपका सिलेक्शन प्रोसेस और एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.